अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। Today I am going to share the PSY405 Personality Psychologies GDB. GDB का क्वेश्चन आ चुका है एंड दैट इज़, और इसका सोल्यूशन आपको आपके हैंड आउट्स में से ही मिलेगा, इसीलिए ये हैंड आउट्स ओपन किए हुए हैं ताकि आपको समझ आ जाए कि आज हैंड आउट्स में से ही सोल्यूशन हमने फाइंड आउट करना है। और क्वेश्चन बहुत ईजी है। सबसे पहले क्वेश्चन रीड आउट कर लेते हैं कि क्वेश्चन क्या है और उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि हमने उसको आंसर कैसे करना है। तो first of all there are few Spranger's basic values types. तो जो भी एलपोर्ट ने हमें बेसिक वैल्यूज़ टाइप्स बताई हैं एक ह्यूमन के बारे में समझने के लिए, एक ह्यूमन की नेचर को समझने के लिए, तो उसको हमने स्टडी करना है फर्स्ट ऑफ ऑल। और स्प्रैंगर क्या है? स्प्रैंगर एक सिस्टम है क्लासिफिकेशन का जो कि सॉर्ट करता है ह्यूमन को by six basic cultural values. ठीक है, सिक्स जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं उसमें ह्यूमंस को सॉर्ट आउट करता है कि ह्यूमंस जो हैं उनको क्लासीफाई कर दिया गया है और इन्हीं वैल्यूज़ के बेस पे जो है हम ह्यूमन को आ, आ, कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, ह्यूमन पर्सनालिटी को ऑब्जर्व कर सकते हैं, पर्सनालिटी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किस टाइप की पर्सनालिटी है। तो उन वैल्यूज़ की बेस पे ही उसकी पर्सनालिटी होती है। तो नेक्स्ट है हमारे पास depicted in the study of values manual, और एलपोर्ट, वर्नर और लिंडसले ने ये 1960 में दिया था। Keeping in view those types, इन अपने व्यू, इन जो व्यूज़ को जो है ना आपने इन टाइप्स को अपने रखना है अपने माइंड में। Highlight which type is dominant in your personality, और आपने हाईलाइट करना है कि कौन सी पर्सनैलिटी जो है डोमिनेंट है आपकी, कौन सी वैल्यू सिस्टम है, जो कौन सी टाइप है जो कि आपकी पर्सनैलिटी पे डोमिनेंट है, जो कि आपकी पर्सनैलिटी में डोमिनेंट है। तो जस्टिफाई करना है आपने आंसर को, गिविंग लॉजिकल रीज़न देने हैं, रियल लाइफ एग्जांपल्स देनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये समझना पड़ेगा कि वैल्यूज़ जो हैं वो कौन सी वैल्यूज़ हैं, उसको अंडरस्टैंड करना है। एंड देन आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपकी जो पर्सनैलिटी है उसमें कौन सी डोमिनेंट वैल्यूज़ हैं, और उन वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग आपने बताना है कि आपने रीजंस बताने हैं, आपने जस्टिफाई करना है अपने आर्ग्यूमेंट्स को कि वो आप में वो वैल्यूज़ हैं। ठीक है, और उस वैल्यूज़ को आपने रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन भी करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो चेक कर लेते हैं। एलपोर्ट ने स्ट्रेस किया है ह्यूमन नेचर को, सॉरी एलपोर्ट ने स्ट्रेस किया है that a mature person needs a unifying philosophy. ठीक है, जो भी एक मेच्योर पर्सन होता है उसको हमें नीड होती है कि वो यूनिफाई करे, यानी कि मुत्तहिद कर दे जितनी भी उसकी ज़िंदगी की फ़िलासफ़ी है। ठीक है, तो ताकि वो सेंस क्रिएट कर सके उसकी एग्जिस्टेंस की कि, कि वो क्यों है इस दुनिया में। ठीक है, उसका पर्पज़ क्या है। तो ये है कि एक मेच्योर पर्सन सबको यूनिफाई करता है अपने एग्जिस्टेंस को समझने के लिए। तो इंडिविजुअल फिलॉसफी है इज़ फाउंडेड अपॉन वैल्यूज़, और इंडिविजुअल की जो फिलॉसफी है, हमारा जो फ़लसफ़ा है, वो हमारे इकदार पे बेस करता है। ठीक है, हमारी वैल्यू वैल्यूज़ क्या है, फाउंडेशन है उसके लिए, जिस पे हमारा नज़रिया सारा बेस कर रहा है। तो बेसिक कन्विक्शंस हैं about what is and is not of real importance in life, कि हमारी जो ज़िंदगी है उसमें कौन सी बेसिक कन्विक्शंस हैं। ठीक है, हमारी वैल्यूज़ क्या हैं जिसके ऊपर हमारा फ़िलासफ़ी है ज़िंदगी की वो बेस कर रही है।
और जो आपकी वैल्यूज़ होंगी वैसे ही आपकी पर्सनैलिटी होगी। जैसे कि believing that person effort to find order and meaning ठीक है, एक पर्सन की एफर्ट्स, हमारी जो एफर्ट्स होती हैं कि हम अपनी लाइफ को order and meaning find out करें, ठीक है, अपने एग्जिस्टेंस जो है, अपनी वैल्यूज़ जो हैं उसको देखते हैं कि हमारी जो वैल्यूज़ क्या हैं जो कि हमारी पर्सनैलिटी को बना रही हैं। एलपोर्ट ने हार्ड वर्क किया इस पर आइडेंटिफाई करने के लिए और उसको मेजर करने के लिए वैल्यू के डायमेंशंस क्या हैं, तो उसने सिक्स डायमेंशन जो हैं वो फाइंड आउट किए हैं। और उसकी जो ये एफर्ट है एविडेंट है कि वेल नोन पर्सनैलिटी टेस्ट, यानी कि इस तरह उसने पर्सनैलिटी टेस्ट को जो है वो क्रिएट किया है और ताकि हम उसको आइडेंटिफाई कर सकें अपनी पर्सनैलिटी, हमारी पर्सनैलिटी क्या है वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग, ठीक है। जो हमारी वैल्यूज़ होंगी वैसी ही हमारी पर्सनैलिटी होगी और जो ज़्यादा डोमिनेंट होगी पर्सनैलिटी टाइप वैसे ही हमारी पर्सनैलिटी होगी, जो हमारी वैल्यूज़ जो हैं डोमिनेंट होंगी। तो सो लेट्स चेक आउट कि हमारे जो सिक्स उसने स्प्रेंगर्स बेसिक वैल्यू टाइप्स दी हैं वो कौन सी हैं और उसमें आपने फिर आइडेंटिफाई करना है कि आप किसको ज़्यादा इलेबोरेट करेंगे, आपकी पर्सनैलिटी में कौन सी डोमिनेंट है वो टाइप, और उसको आपने रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ एक्सप्लेन करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो थ्योरेटिकल है। थ्योरेटिकल मीन्स आपके थ्योरेटिकल पर्सन जो होता है, जो नज़रियाती इंसान होता है, वो primarily concerned with the discovery of truth. तो बुनियादी तौर पे वो ना सच की तलाश में होता है, सच की दरियाफ्त में होता है कि सच क्या है, ठीक है। He or she assumes a cognitive attitude in pursuing his this objective. इस मकसद को हासिल करने के लिए ना उसका जो नज़रिया है वो कॉग्निशन पे बेस करता है, उसका अपना जो एटीट्यूड है वो कॉग्निशन पे बेस कर रहा है। इट मीन्स वो इंटेलेक्चुअलिज्म की तरफ जा रहा है, ठीक है। और seeking only to observe and to reason, यानी कि वो सिर्फ ऑब्जर्व करता है, ऑब्जर्व करके फाउंड फाइंड आउट करता है मीनिंग को, और रीजनिंग यानी कि उसको एक लॉजिकल वे में फाइंड आउट करता है कि उसका लॉजिक क्या है उसके बिहाइंड। तो ये चीज़ है, इंटेलेक्चुअलिज्म होते हैं ये लोग, और ट्रुथ की यानी सच की तलाश में होते हैं, और एम्पिरिसिज्म मतलब वो तजर्बाती होते हैं ज़रा। In doing so theoretical individual जो होते हैं सर्चेज फॉर फंडामेंटल आइडेंटिटीज़, कि बुनियादी तौर पे उनकी शनाख्त क्या है, ठीक है, उनके डिफरेंसेस क्या हैं दूसरों से, rejecting any consideration of beauty और यूटिलिटी, और जितने भी ब्यूटी यानी कि उसकी जो ब्यूटी जो है उस पर कम गौर करते हैं, या यूटिलिटी पे कि उसकी अफादियत यानी फ़ायदे को कम देखते हैं, वो ज़्यादा उनका फोकस होता है इस चीज़ पे कि सच क्या है, और इंटेलेक्चुअल होते हैं, एम्पिरिसिज्म यानी कि उसको तजर्बाती तौर पे लेते हैं, ठीक है। और वो ये सारी चीज़ें क्या है, प्रैक्टिकल होने की एक निशानी है। और आप में ही अगर ये चीज़ें हैं सारी तो आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं थ्योरेटिकल वे में, यानी आप उसको बता आप बता सकते हैं कि आप ज़्यादा जो है वो रीजनिंग या लॉजिकल वे में सोचते हैं, या फिर आप चीज़ों को इस तरह देखते हैं या सच की तलाश में होते हैं, या आप हकीकत पसंद हैं, ठीक है, रियलिटी को पे फोकस करते हैं ज़्यादा। तो ये हाँ सारी आपकी थ्योरेटिकल होने की निशानी है। और थ्योरेटिकल वैल्यूज़ इट मीन्स कि आपकी वो पर्सनैलिटी जो है वो डोमिनेंट है थ्योरेटिकल वैल्यूज़ में, तो आपकी पर्सनैलिटी जो है वो इस टाइप की होगी। तो ये आपने इसको बता देना है, उसको फिर रियल लाइफ एग्जांपल्स देनी है कि आपने कोई भी इस तरह के इंसिडेंट्स शेयर करने हैं, इवेंट्स शेयर करने हैं अपनी लाइफ से जिसमें आपने इस तरह किया हो, या रीजनिंग वगैरह फाइंड आउट करने या फिर कोई रियलिटी जो है वो उसको फाइंड आउट करने की कोशिश की हो। तो ये सारी चीज़ें फिर आपने एक्सप्लेन करनी है। इकोनॉमिक इकोनॉमिक जो है वो लोग कैसे होते हैं, इकोनॉमिक इंडिविजुअल जो होते हैं वो ज़्यादा हाईएस्ट वैल्यू जो होती है उनकी वो यूज़फुल है कि व्हाट इज़ यूज़फुल, उनके लिए क्या फ़ायदेमंद चीज़ है, ठीक है, वो नफ़ा नुकसान के बारे में सोचते हैं। तो वो थॉरली प्रैक्टिकल होते हैं, वो अपनी कंफर्म जो उनकी स्टीरियोटाइप बनी होती है कि कामयाब कैसे होना है आपने, ठीक है। उसके बाद उनकी सेटिस्फेक्शन होती है बॉडीली नीड्स, यानी कि ख़ुद की फर्स्ट ऑफ ऑल वो अपनी सिक्योरिटी के बारे में सोचते हैं, ख़ुद को सिक्योर करने के बारे में, यानी कि टोटली उनका माइंड जो है वो बिल्कुल मनी की जैसे मनी की तरफ है, यानी कि कैसे पैसे को कमाना है, पैसों को कैसे अट्रैक्ट करना है अपनी तरफ, और अपनी प्रोफेशनल लाइफ को कैसे लेकर चलना है, प्रोफेशन में कैसे आपने सक्सेसफुल होना है। तो मेन चीज़ें यही इस चीज़ पे हैं। प्रैक्टिकल होते हैं ये लोग, वैल्यू मनी को वैल्यू देते हैं, ठीक है। उसके बाद यूज़फुल हैं, यानी कि रिसोर्सफुल हैं, अपनी रिसोर्सेज को फाइंड आउट करते हैं। इनका माइंडसेट जो है बिज़नेस टाइप का होता है, मार्केटिंग टाइप का होता है। और नेक्स्ट यही है economic consumption, elaboration of credit, यानी कि वही सारी तफसील के पैसे को, पैसों के बारे में बड़े मतलब होते हैं, कॉन्शियस होते हैं कि कहाँ पे कितने पैसे खर्च हुए हैं, कितने पैसे बचे हैं, कितने पैसे कमाए जाएंगे, कैसे कमाए जाएंगे। इकोनॉमिक पर्सन जो होता है वो इंटरेस्टेड होता है मेकिंग मनी, यानी पैसे कैसे कमाने हैं, ठीक है, कामयाब कैसे होना है। तो ये है economic personality. And then aesthetic, aesthetic person जो होते हैं उसमें ज़्यादा हिस्स होती है, जमालियाती हिस्स जिसे कहते हैं, ठीक है, खूबसूरती को पसंद करते हैं। वो चाहते हैं कि हर जो इवेंट है, जो भी उनकी लाइफ का एक्सपीरियंस है, मतलब कि सारे वो हार्मनी में हो, उनकी कोई फॉर्म हो, ठीक है, उनका जो एक्सपीरियंस है वो यानी कि उनमें टोटली ग्रेस हो, सिमेट्री हो, एक जैसी मतलब मिलती जुलती चीज़ें हों, फिटनेस हो वहाँ पे। और ये प्रोसेस ये इसी तरह ये परसीव करते हैं इवेंट्स को ज़िंदगी के कि वो इंजॉय कर सकें, ठीक है। और इसका ये ज़रूरी नहीं है कि उनके में एस्थेटिक सेंस है तो it means कि वो क्रिएटिव होंगे, कोई आर्टिस्ट होंगे, ठीक है। मतलब कि वैसे ही हर इंसान में ये एक होती है हिस्स, ठीक है, कि हम खूबसूरती को पसंद करते हैं और इंटरेस्ट लेते हैं इस चीज़ में। तो आर्टिस्ट ये ज़रूरी ही her chief interest is in the artistic episode, यानी कि ये एस्थेटिक जो लोग हैं जिन्हों जिनमें ये ज़्यादा पाई जाती है वैल्यूज़, वो ज़्यादा इस चीज़ पे फोकस करते हैं, ठीक है, उनमें ये डोमिनेंट होती है ये चीज़, ये डोमिनेंट होगी तो it means कि वो इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करेंगे, यानी कि अपनी ज़िंदगी में आर्टिस्ट्री को बहुत ज़्यादा कंसिडर करेंगे। एंड then social है, सोशल मीन हाईएस्ट वैल्यू इनकी सोशल टाइप ही होती है, लव ऑफ पीपल यानी लोगों से मोहब्बत से पेश आना, study of values focus only upon the altruistic altruistic और फिलैंथ्रोपिक, यानी कि वो इंसान दोस्त होते हैं, ठीक है, और एस्पेक्ट्स ऑफ लव यानी कि ज़्यादा लव पे वो फोकस करते हैं अपनी फैमिली लाइफ पे, ठीक है।
और ये ये लोग जो होते हैं बहुत अनसेल्फिश होते हैं, सेल्फलेस होते हैं, सिंपथेटिक होते हैं, काइंड होते हैं। और जैसे कि दूसरे हम नज़रियात पढ़ चुके हैं ऊपर, जैसे थेरी थियोरेटिकल है, इकोनॉमिक है, एस्थेटिक है, तो ये तीनों जो हैं वो कोल्ड हैं, इनह्यूमन है। लेकिन जबकि सोशल जो है वो एक लव पे ज़्यादा फोकस कर रहा है, ह्यूमन रिलेशनशिप पे फोकस कर रहा है और सेल्फलेस है और closely related to religious value. तो ये आपने चेक कर चेकआउट करना है कि अगर आपने सोशल में मतलब है वैल्यूज़ तो आपकी पर्सनैलिटी इस तरह होगी। और ये आपने इसको डिफ़ाइन करना है कि आप लोगों के बारे में ज़्यादा सोचते हैं, ठीक है, और लोगों से ज़्यादा सिंपथाइज़ करते हैं, सिंपथी है आप आप में लोगों के लिए, काइंड हैं लोगों के साथ, अनसेल्फिश हैं, ज़्यादा कंसर्न है कि लोग जो है वो आप अच्छे तरीके से बिहेव करें दूसरों के साथ, सेल अनसेल्फिश हों, सेल्फिश ना हों। तो ये है कि केयरिंग नेचर होती है इन लोगों की। तो ये सोशल लोगों का एटीट्यूड है और सोशल वैल्यूज़ इनकी ज़्यादा होंगी, वो लोग इस तरह के होंगे। और अगर आपकी पर्सनैलिटी ये है, डोमिनेंट है, तो फिर आप इस तरह के कुछ एक्सपीरियंसेस शेयर कर सकते हैं, अपने रियल लाइफ में एग्जांपल्स दे सकते हैं, आपने किसी को आपने सिंपथाइज़ किया है, किसी के साथ, किसी के लिए आपने अच्छा सोचा है, अच्छा किया है, तो ये चीज़ें हैं सोशल होने की निशानी है। देन पॉलिटिकल में पॉलिटिकल में आप बता सकते हैं, पॉलिटिकल जो पर्सनैलिटी होती है, पॉलिटिकल इंडिविजुअल होते हैं, वो ज़्यादा पावर पे फोकस करते हैं, वो लीडर लीडरशिप पे फोकस करते हैं, लीडर्स होते हैं, उनको ज़्यादा लीड करने का शौक़ होता है, हर अपनी जितने भी लाइफ के एस्पेक्ट्स हैं उनमें सब में, ठीक है। तो ये लोग किसी के अंडर जो है वो काम नहीं कर सकते बिकॉज़ उनमें लीडरशिप क्वालिटीज़ होती हैं और ज़्यादा उनका जो पावर का जो पावर चाहिए ना उन्हें, वो ज़्यादा डोमिनेंट होती है उनकी पर्सनैलिटी में। तो Direct expression of the motive this motive जो है वो लोगों में होता है, लेकिन ये इन इन लोगों में जो है वो ओवरराइड कर जाता है बाकी सारी सिचुएशंस में। They yearn for personal power, उन्हें ज़्यादा पावर चाहिए होती है, इन्फ्लुएंस चाहिए होता है, रिनाउन अबव ऑल एल्स, ठीक है, यानी सब चीज़ों से ऊपर जो है वो मशहूर होना, ये पावर होना उनके पास, ये इन्फ्लुएंस होना, तो ये लीडरशिप क्वालिटीज़ होती हैं इनमें, लीडर बनने की इनमें एक ख्वाहिश होती है। तो ये चीज़ें सारी हैं एक पॉलिटिकल इंसान की। ज़रूरी नहीं है कि political mean it it is related to politics, politics में भी हो सकता है, लेकिन ये आपकी हर लाइफ ज़िंदगी के जितने भी आपके एक्सपीरियंसेस हैं, जितने भी आपके इवेंट्स हैं, उन सब में जो है वो ये पावर पे ज़्यादा फोकस करते हैं और ज़्यादा लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं इनकी, ये दूसरों को दूसरों को दूसरों के अंडर जो है वो काम नहीं कर सकते। इनका जो है ये अपना ही ये करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ लीडर बनना चाहते हैं। तो ये चीज़ है कि एक बिज़नेस जैसे बिजनेसमैन की एक क्वालिटी होती है, तो ये चीज़ है। और पॉलिटिकल होने की कि आप में पॉलिटिकल वैल्यूज़ ज़्यादा हैं तो फिर आपकी पर्सनैलिटी ये इस चीज़ में होगी। और नेक्स्ट है हमारे पास रिलीजियस। रिलीजियस में क्या होता है, रिलीजियस इंडिविजुअल्स जो हैं उनकी ज़्यादा हाईएस्ट वैल्यू जो है वो यूनिटी पे है, यूनिटी ऑफ लाइफ, ज़िंदगी को कैसे उन्होंने मुत्तहिद करके रखना है। थोड़ा मिस्टिकल ये लोग होते हैं, सूफियाना किस्म के लोग होते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं ज़िंदगी को या दुनिया को एक यूनिफाइड होल, मुत्तहिद मतलब कि एक चीज़ के तौर पे। और रिलीजियस पर्सन जो होता है who is permanently oriented toward the creation of the highest, यानी कि वो ज़्यादा जो हाईएस्ट क्रिएशन है उस पर ज़्यादा फोकस करता है और एब्सोल्युटली सेटिस्फाइंग वैल्यू एक्सपीरियंस, जो कि उनकी इस तरह की एक्सपीरियंसेस हों, वैल्यूज़ हों जो कि उनको सेटिस्फाई करें। तो डिफरेंट मोड्स हैं seeking this level of experience जैसे कि सम रिलीजियस पर्सन कुछ इमिनेंट मिस्टिक्स होते हैं, जैसे कि गैर यकीनी कुछ सूफिया, सूफियाना किस्म के लोग होते हैं। ये इंडिविजुअल्स ऐसे लोग होते हैं वो कि जो कि फाइंड करते हैं रिलीजियस मीनिंग को इन दी अफर्मेशन यानी कि उसको अफर्मेशंस में, तस्दीक में and active participation in life के वो ज़िंदगी में एक्टिव हों अपनी लाइफ में और दूसरे सारे जो जितनी भी फील्ड्स हैं उनको इग्नोर ना करें और सब में पार्टिसिपेट करें। तो ये होते हैं एमिनेंट मिस्टिक्स और कुछ ट्रांसजेंडर मिस्टिक्स होते हैं जो मावरा किस्म की मतलब के हैं सूफियाना टाइप के। वो क्या करते हैं कि वो सब कुछ छोड़ छाड़ देते हैं और जैसे जंगलों में निकल जाना और बस इबादत पे ज़्यादा फोकस करना या विदड्रॉ कर देना लाइफ से, हर फील्ड को इग्नोर कर देना, जैसे कि मॉन्क्स के जो लोग होते हैं। तो ये है कि सारे रिलेशंस को आपने इग्नोर कर दिया और बस अपना रिलेशन जो है वो अपने जो गॉड है उसके साथ कर दिया, उसके अपने रिलेशनशिप उस पर ही बस फोकस किया सारा, ठीक है, और बाकी सारी दुनिया को छोड़ दिया। और ये रहबानियत का तसव्वुर जो है वो अपना लेना, तो ये ट्रांसजेंडर मिस्टिक्स है। अच्छा इन सब के बावजूद पर्टिकुलर रिलीजियस पर्सन जो होते हैं seeks unity and higher meaning in the cosmos यानी कि अपनी जो जो यूनिवर्स है, जो उसमें आप ऑर्डरली एक मीनिंग फाइंड आउट करते हैं अपनी एग्जिस्टेंस का। रिलीजियस में आप दो टाइप्स हैं, जैसे कि आप इनमें से एक भी बता सकते हैं इमिनेंट मिस्टिक्स बता सकते हैं कि आप रिलीजियस वैल्यूज़ को भी कंसीडर करते हैं, ठीक है, लेकिन आप पार्टिसिपेट भी करते हैं दूसरी फील्ड ऑफ लाइफ में, दोनों चीज़ें हैं। और और आप ट्रांसजेंडर मिस्टिक्स की तरफ नहीं जाते हैं, आप इमिनेंट मिस्टिक्स हैं। एंड then आप इस तरह इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं अपनी, आपके आप इन्वॉल्व होते हैं बहुत ज़्यादा ऑफरिंग प्रेयर में, बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे बिलीव करते हैं और और ये चीज़ आपकी डोमिनेंट है आपकी लाइफ में। तो आप इन इन छः आपको एक्सप्लेन कर दी हैं। अब I hope so कि आप में अब आपको पता चल गया होगा कि आपकी पर्सनैलिटी में क्या चीज़ डोमिनेंट है और आपको आप कौन सी वैल्यूज़ हैं जो कि आप में ज़्यादा हैं, जिस पे आप ज़्यादा फोकस करते हैं। उनमें से कोई भी एक सिलेक्ट करें, उसको आपने बताना है कि ये वैल्यूज़ हैं, ठीक है, I am this type of person. और फिर आपने इसको एक्सप्लेन कर देना है, अपनी रियल लाइफ एग्जांपल्स बतानी है, कुछ भी अपनी ज़िंदगी में से कोई भी एग्जांपल्स दे देनी है, जो भी आप एक्सपीरियंसेस आप रिलेटेड उससे रिलेटेड उस चीज़ से रिलेटेड हुए हैं, ठीक है। जैसे आप सोशल हैं तो आपने लोगों की हेल्प कैसे की है, ठीक है, आपने कहाँ पर किसकी हेल्प की है, आपने ये क्वालिटी सिंपथी है, आप काइंड हैं, दूसरों के साथ फ्रेंडली हैं, ठीक है, आप सेल्फिश हैं, आपके कोई उसमें पर्सनल मोटिव्स नहीं होते हैं आपके, ठीक है, लोगों के साथ कनेक्शन जो है बनाते हैं, रिलेशंस पे आप रिलेशनशिप पे फोकस करते हैं अपने ज़्यादा, तो ये चीज़ें आप उस पर ज़्यादा बहुत ज़्यादा लिख सकते हैं और अपने आप को अपने एक्सप्लेन करना है, अपनी वैल्यूज़ को एक्सप्लेन करना है और इस एक एक टाइप को आपने एक्सप्लेन करना है और उसके साथ अपनी कुछ जो एग्जांपल्स भी देनी है इस तरह की, जैसे मैंने आपको गाइड किया है अभी। इसके अलावा आपको कोई क्वेश्चन भी रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। बट I hope so कि आपको सारी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होगी कि साइकोलॉजी में ये सिक्स टाइप्स जो हैं हमें नहीं फाइंड आउट की हैं कि क्या टाइप्स होती हैं, ये हमारी वैल्यूज़ क्या हैं। और I hope so कि आपको भी इसमें आपने भी डिस्कवर कर लिया होगा कि आपकी वैल्यूज़ कौन सी हैं, आप में डोमिनेंट वैल्यूज़ कौन सी हैं और आपकी पर्सनैलिटी टाइप कौन सी है।
So psychology is the study कि हम अंडरस्टैंड करें अपने आप को और दूसरों को भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। तो I hope so कि हम इसको, इस कॉन्सेप्ट को अपने क्लियर करते जाएंगे साथ साथ। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर दें और इस चैनल को ज्वाइन कर लें कि हम साइकोलॉजी में इसको सीखें, उसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में ट्राई करें एंड then उसको एक्सपेंड करें अपने नॉलेज को इस फील्ड में। सो I hope so कि आपको अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होगी और you will cooperate with us and thank you so much. दूसरे स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर कीजिए ये वीडियो जिनको अभी, जिनको नहीं पता कि GDB का solution कि कैसे इसको सॉल्व आउट करना है इस क्वेश्चन को, तो, तो हेल्प आउट, हेल्प करें दूसरों को भी। And thank you so much. अल्लाह हाफिज़।